नमस्कार। कुछ लोग अपनी खुशी के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं, मतलब दूसरे कुछ कहेंगे ना तो वो खुश होंगे, अगर दूसरे कुछ नेगेटिव कमेंट करेंगे ना तो वो दुखी हो जाएंगे, दूसरे पॉजिटिव कमेंट करेंगे तो खुश हो जाएंगे। कुछ लोग है ना अपनी खुशी दूसरों की सहमति पर निर्भर कर रखते हैं। ऐसा क्यों? खुश, अपने खुश होने का रिमोट दूसरों के हाथों में क्यों है? सोशल, आजकल क्या होता है, सोशल मीडिया पर आप फेसबुक, इंस्टाग्राम पर कुछ पोस्ट डालते हो, अपनी अच्छी एक फ़ोटो डालते हो, फिर थोड़ी देर बाद उसमें कमेंट देखते हो, कोई कहता है अच्छा, कोई कहता है अच्छा नहीं है, कोई कहता है बहुत बढ़िया, कोई कहता है नहीं यार बिल्कुल अच्छी नहीं है। तो नेगेटिव कमेंट आए तो आप दुखी हो गए, पॉजिटिव कमेंट आए तो आप खुश हो गए। तो आखिर आप अपनी खुशी के लिए दूसरों पर निर्भर क्यों हो? आप अच्छी ड्रेस पहनकर किसी पार्टी में जाते हो, नई ड्रेस लाए, कॉस्टली ड्रेस लाए हो, पार्टी में जाते हो, आपकी क्या आशा होती है, क्या एक्सपेक्टेशन होती है कि सब मेरी ड्रेस की तारीफ करें और पूछे ड्रेस कितने की यार, बहुत अच्छी लग रही है। आप पार्टी में गए, किसी ने आपके उस ड्रेस की तारीफ नहीं की तो आपको उसी वक्त आपका मूड खराब हो जाएगा, यार क्या यार इतनी अच्छी ड्रेस लाया था मैं, कोई तारीफ ही नहीं कर रहा है, इतनी महंगी ड्रेस लाया। और अगर किसी ने तारीफ कर दी तो आप खुश हो जाओगे, वाह बहुत अच्छा। कोई कहेगा यार ना नाइस ड्रेस है यार, बहुत अच्छी ड्रेस लाए आप, कितने की है, कहाँ से लाए, तो बहुत अच्छे खुश हो जाओगे, नहीं यार बहुत बढ़िया। और अगर किसी ने भूल से यह कह दिया कि यार कैसी ड्रेस लाए हो, अफलातून लग रहे हो, ऐसी ड्रेस लाके पैसे वेस्ट किए, तो आप और दुखी हो जाओगे। आप पार्टी में गए तो वहां बस दिमाग आपका अपसेट ही रहेगा। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं, दूसरों को कहने से, दूसरों के कहने से खुश होते हैं और दूसरों के कहने से दुखी होते हैं। तो आखिर आज इन प्रेजेंट टाइम में आप अपनी खुशी के लिए दूसरों पर निर्भर क्यों रहते हो? आपने मकान बनाया है, अपने हिसाब से बनाया है, लेकिन अगर आप पड़ोसी को और आप अपने रिश्तेदारों को और दिखाने के लिए लाओगे तो कोई भी ये नहीं कहेगा यार अच्छा बना, कोई ना कोई तो कमी निकालेगा कि ये चीज यहां होनी चाहिए थी यार, नहीं ये आपके रसोई यहाँ नहीं होनी चाहिए थी यार, आपके बाथरूम यहाँ नहीं होने चाहिए थे। बस मकान बना लिया, अब सामने वाले दो तीन जनों ने नेगेटिव कमेंट कर दिया, आपका दिमाग खराब, बस वो बना बनाया मकान में आपका दिमाग खराब हो जाएगा। आपके सपनों का घर था, लेकिन दो जनों ने कमेंट क्या कर दिया, आपका दिमाग खराब हो गया।
तो आखिर आप अपनी जिंदगी आप खुद जिए, दूसरों पर निर्भर क्यों रहना। दूसरे कहेंगे उठ तो उठ जाओगे, दूसरे कहोगे बैठो तो बैठ जाओगे। तो आज के टाइम में अपनी खुशी के लिए दूसरों पर निर्भर मत रहना कि वो अच्छा कहेगा तो मैं खुश होऊंगा और वो बुरा कहेगा तो मैं दुखी होऊंगा। ऐसा मत करना। अपने हाल में जिए। अच्छी ड्रेस पहननी है तो अच्छी ड्रेस पहनिए, कोई अच्छा कहे नहीं कहे उससे क्या फर्क पड़ता है। अच्छा मकान बना है आपके लिए तो अच्छा मकान बना है, कोई उसकी तारीफ करे ना करे, दूसरों पर डिपेंड क्यों रहना। आजकल की जनरेशन इसी पे चल रही है, बस दूसरे तारीफ करेंगे तो बस फूले नहीं समाएंगे, लेकिन अगर दूसरे तारीफ नहीं करेंगे तो बस दुखी हो जाएंगे। तो ध्यान रखना यार, अपनी खुशी के लिए दूसरों पर निर्भर क्यों रहना, अपने हाल में मस्त रहना और अपनी लाइफ में सेटिस्फाई रहना और मेहनत करते रहना। दूसरे लोग तो कुछ भी करोगे ना तो कुछ लोग तो आपके ऊपर कमेंट करेंगे, कुछ लोग तो आपको नेगेटिव बोलेंगे, और अगर उस नेगेटिव में अगर आपने अपने दिल पे ले लिया और आपने अपने दुख को ले लिया ना, तो सबसे बड़े मूर्ख आप साबित होंगे, क्योंकि आप अपने खुशी का रिमोट दूसरों को दे रखा है। वो जैसे चालू करेंगे ना वैसे आप खुश होंगे, वो जैसे बटन दबाएंगे आप दुखी हो जाएंगे। तो ऐसे मत करना, अपने हाल में मस्त रहना, आनंद में रहना, दूसरा चाहे कुछ भी कहे कहते रहना, अपना काम हमेशा सही तरीके से करते रहना।